नमस्ते। Vocal cord नोड्यूल का पार्ट टू वीडियो है। तो ये वीडियो में मेनली हम vocal cord नोड्यूल का ट्रीटमेंट देखेंगे, यानी कि medical treatment and surgical management दोनों देखेंगे। तो मेडिकल ट्रीटमेंट चाहिए, सर्जरी के सर्जरी चाहिए, ये डिपेंड करता है पेशेंट अर्ली स्टेज में है कि लेट स्टेज में। अर्ली स्टेज मतलब आप पार्ट वन में देखेंगे तो और भी अच्छा जानकारी मिलेगी। अर्ली स्टेज मतलब कंप्लीट नोड्यूल फॉर्म नहीं हुआ, कंप्लीट नोड्यूल फॉर्म हो गया तो late stage. Early no, early nodule में एंडोस्कोपी करेंगे तो थोड़ा सा सूजन दिखेगा, थोड़ा डिफ्यूज रहेगा, वेल ऑर्गेनाइज नहीं रहेगा। तो अर्ली स्टेज में मेडिकल ट्रीटमेंट मतलब ट्रीटमेंट आपको ENT सर्जन से भी मिलेगा और आपको स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट से भी मिलना पड़ेगा, वो आपको बाकी ट्रीटमेंट देंगे। तो ENT सर्जन जो है ये आपको एक कैप्सूल में तो टैबलेट देंगे जो एम्प्टी स्टमक में खाना है। ये प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स हैं गैस्ट्रिक रिफ्लेक्स स्टॉप करने के लिए। बहुत सारे लोगों को गैस्ट्रिक रिफ्लेक्स इसके साथ में होता है, तो उसका ट्रीटमेंट से थोड़ा रिलीफ मिलेगा आपको। और उसके बाद आप स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट जब मिलेंगे तो पहले आपका वॉइस एसेस किया जाएगा। तो वॉइस असेसमेंट ऐसा होता है कि आपको आपसे कहा जाएगा कि आप ए बोल के साउंड करो, पहले ब्रीथ इन करो, हवा ले लो और सांस बाहर जाना है और ए आवाज़ करते रहना है एक ही स्ट्रेच में, ए एक ही स्ट्रेच में। तो अगर जो आप 15 सेकेंड बोल सकते हैं मतलब आपका वोकल कॉर्ड्स नॉर्मल है। जिसका वोकल कॉर्ड स्ट्रेन में है, नॉर्मल नहीं है, वो 15 सेकेंड बोल नहीं पाएंगे, शायद 10 और 10 के पास ही, 10 नहीं तो 10 के पास सेकंड्स में ही रहेंगे। ये vocal cord assessment. अभी vocal cord का थेरेपी ऑलरेडी आपका ENT सर्जन ने वीडियो भेज दिया होगा स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट के लिए, और वो देखने के बाद समझ जाएंगे कि ये वोकल नोड्यूल है, उसका ट्रीटमेंट देना है। अभी स्ट्रॉ फोनेशन टेक्निक मतलब आपको एक एक्सरसाइज बताया जाएगा, वो आपको घर में करना है। स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट का ये एम है कि आप एक्सरसाइज करने के बाद जो साउंड कर रहे हैं, बना रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं, उसी साउंड में आपको घर में नॉर्मली बात करना है। मैं बताऊंगा कैसे। तो ये नॉर्मल ग्लास, पानी और स्ट्रॉ, और आपके ऊ बोल के एक वर्ड यूज़ करना है, और स्ट्रॉ जो है सिर्फ सरफेस में रहेगा, पानी के ऊपर ही रहेगा, और ऊ करके वर्ड जब यूज़ करेंगे तो हवा स्ट्रॉ से जाना चाहिए, बट इतना ही जाना चाहिए कि बबल स्ट्रॉ से धीरे ऊपर आ रहा है। मैं बताऊंगा आपको। तो इसमें मैं खुद इतना एक्सपर्ट नहीं हूँ करने में, आपको करेक्ट से देखना है, समझना है तो यूट्यूब जाके कोई भी स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट का यूट्यूब स्ट्रॉ फोनेशन टेक्निक डाल दो, वो आपको बताएंगे, आपको बेहतर समझ में आएगा। फिर भी आपको मेन पॉइंट जो वो आपको मैं समझा दूंगा। तो सरफेस में रखना है, ऊ बोल के वर्ड यूज़ करना है, हवा इसके अंदर से जाएगा, बबल थोड़ा ऊपर आना है बस। देखो, ऊ, ऊ, सिर्फ एक एक करके एक एक करके बबल आना चाहिए। जब उसका प्रैक्टिस हो जाएगा, स्ट्रॉ आपको डिप करना है पानी के अंदर और ऊ बोल के यूज़ करना है। ऐसा यूज़ करना है कि आपको भी सुनना चाहिए और इसका हवा स्ट्रॉ से जाके बबल जो फॉर्म हो रहा है वो धीरे धीरे ऊपर आना चाहिए। देखिए, धीरे धीरे बबल आना चाहिए। तो ये जो साउंड आप एक अटेंड करेंगे उसी वॉइस में आपको बात करना है। ये है आपका पिच और लाउडनेस दोनों एक ही होना चाहिए, ठीक से होना चाहिए, इससे ज़्यादा साउंड नहीं निकालना है आपको। ये, ये है स्ट्रॉ फोनेशन टेक्निक। तो एक दिन में आपको पाँच बार करना है। एक सेशन मैंने बताया, ऐसा आपको टोटल सेशन चाहिए दस नहीं तो पंद्रह सेशन एक ही टाइम में। ऐसा पांच बार करना है एक दिन में, जब भी आपको टाइम मिले कर सकते हैं। और उसके बाद भी आपको ये वॉइस में नॉर्मल भी बात करना है। अभी मैं अगर जो पेशेंट टीचर है उनको स्पेशल एडवाइस है, ये देखेंगे। फर्स्ट ये है कि ये पिक्चर देखिए, ये जो टीचर है डाइस में खड़ के सिखा रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, और उनका वॉइस हाई रहेगा इसलिए कि वो चाहते हैं कि हर स्टूडेंट उनका आवाज़ सुने। ऐसा नहीं करना है, सिर्फ उधर ही खड़ के सिखाएंगे तो उनको वॉल्यूम आवाज़ ज़्यादा करके यूज़ करना पड़ेगा। तो हो सकता तो लिखने के बाद आप स्टूडेंट्स के पास चले जाइए, और जितना पास जाए आपका साउंड उतना कम ही यूज़ करेंगे, वो लाउडनेस कम ही रहेगा। और हो सकता है तो क्लास में चल चल के पढ़ाए, स्टूडेंट्स के पास चल चल के पढ़ाए, ताकि आप वॉइस आपका वॉल्यूम ज़्यादा ना हो। और आ, दूसरा पॉइंट ये है कि आप क्लास में एम्पलीफायर यूज़ कर सकते हैं। आप छोटा सा हैंडी एम्पलीफायर मिलेगा और पास वाला क्लास में डिस्टर्ब भी नहीं होगा और सिर्फ आपका स्टूडेंट सुन सकते हैं। तीसरा टेक्निक ये है कि आप एक बार सिखाने के बाद आप स्टूडेंट्स को चांस दें रिवाइज करने के लिए। एक टॉपिक में उसका सब टॉपिक्स बना दो। एक टॉपिक समझो छः पेज है तो छः पेज का छः स्टूडेंट्स को बोलो कि एक एक स्टूडेंट एक एक पेज प्रेजेंट करेगा रिवाइजिंग। तो स्टूडेंट्स को भी एक्ट वो स्टूडेंट्स भी एक्टिव रहेंगे, रिविजन भी हो जाएगा, आपको थोड़ा वॉइस रेस्ट भी हो जाएगा। ऐसा टीचर्स मैनेज करना चाहिए। और हो सकता तो पानी ज़्यादा पिए, क्वांटिटी ऑफ वाटर बढ़ाना चाहिए, एक दिन में two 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 to three litres. और जब आपका डायग्नोसिस हॉस्पिटल में हो जाएगा तो फर्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ये बात ये है कि अगले दो दिन के लिए आपको कुछ नहीं बात करना है, सिर्फ एक्शन से बुलाना है किसी को। आपको किसी को बुलाना है तो भेजना है, सोना है, बात करना है, तो सिर्फ एक्शन से करना है दो दिन, सिर्फ दो दिन। उसके बाद आप नॉर्मल बात कर सकते हैं, नॉर्मल बात जैसे फोनेशन में आपने समझ गया आपका लाउडनेस कितना है, पिच कितना है, उतना ही करना है। तो ये दो दिन में उसके बाद जब बात करेंगे बहुत फ़र्क होगा, तो आपका समझ जाएंगे कि वॉइस रेस्ट से बहुत फ़ायदा हो सकता है। और आपका लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन चेंज करना है, वो क्या है बताता हूँ। और किसी से बात करना है, वो बंदा दूर खड़ा हुआ है तो उसके पास जाके बात करो, नहीं तो उसको पास में बुला लो, उसके बाद बात करो। और विस्पर मत करना, हाँ ये चाहिए, ऐसा विस्पर मत करना, उससे वॉइस स्ट्रेन बढ़ जाता है। कॉफ़ी अवॉइड करो, beverages, lemon juice, orange juice, spicy food avoid करना। स्मोक स्मोकर है तो क्विट कर दो, पैसिव स्मोकिंग अवॉइड करो, रिलैक्स करो, नॉर्मल स्पीड स्लीप पैटर्न और ठीक टाइम पे आ, खाना ले लेना। अगर जो इतने करने के बाद भी फेलियर हो गया, वॉइस नॉर्मल नहीं हो रहा, मतलब वोकल नोड्यूल कंप्लीटली फॉर्म हो चुका है और सिर्फ ऑपरेशन से फायदा है। ऐसा है तो एडमिट करके पहले आपसे कंसर्न लिया जाएगा। कंसर्न में ये लिखा होगा कि डायग्नोसिस लिखा होगा, क्या ऑपरेशन करने वाले हैं ये लिखा होगा, और ऑपरेशन का कॉम्प्लिकेशंस। ऑपरेशन का मेन कॉम्प्लिकेशन है ब्रीथिंग डिफिकल्टी।
दूसरा भी है प्रोसीजर का, मैं सिर्फ मेन बता रहा हूँ। गले में दर्द हो सकता है और गले के पीछे भी दर्द हो सकता है। मेन जो है ब्रीथिंग डिफ़िकल्टी है। और इसी दौरान कंसर्न लेने के हॉस्पिटल का ये करेंगे, उसी दौरान आपका ब्लड टेस्ट और जो भी टेस्ट चाहिए वो करेंगे। और ये सब टेस्ट का नतीजे के साथ आपको फिजिशियन से मिलना है, वो एग्जामिन करके आपको सर्जिकल फिटनेस देंगे। वो फिटनेस के साथ आपको बेहोश करने वाला डॉक्टर से मिलना है, एनेस्थेटिस्ट, वो आपको एग्जामिन करके एनेस्थीसिया क्लियरेंस देंगे। अगर जो कल के दिन ऑपरेशन है और आज के दिन रात में 12 के बाद बाद कुछ पीना मत, कुछ खाना मत। अगले दिन ऑपरेशन जो है वो micro laryngoscopy and vocal cord nodule excision, तकरीबन एक घंटा का कम लेंगे टाइम, 45 मिनट्स के करीब। बट ये जो सर्जन का टाइम है, बट यूजुअली क्या होता है कि one to one and half hours लगा लो। ऑपरेशन के बाद आप रूम नहीं तो वार्ड आएंगे, तो अगले चार घंटे तक आप कुछ कुछ पीना मत, कुछ खाना मत, आईवी फ्लूइड जाता रहेगा, स्टाफ नर्स आपके वाइटल्स चेक करते रहेगी और एंटासिड्स मिलेगा, नहीं तो proton pump inhibitor like omeprazole, pantoprazole रहेगा, दे, देंगे आपको। और माइल्ड पेन किलर्स जैसे कि कैलपॉल हो, डोलो हो, डोलो 650, डोलो 500, नहीं तो आ, ऐसा सिंपल सा दवा मिलेगा बस, स्ट्रॉन्ग दवा नहीं। और उस दिन सुबह में फर्स्ट केस है तो शाम में घर जा सकते हैं, कंप्लीटली नॉर्मल है तो, नहीं तो अगले दिन सुबह में डिस्चार्ज हो जाएंगे। और घर जाने के बाद ये एडवाइस फॉलो करना है, voice rest, complete voice rest दो दिन के लिए। उसके बाद लाइफ लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन मैंने ऑलरेडी बता दिया है। और किसी से बात करना है तो पास जाके, उनके पास जाके बात करना है, जो भी आप, जो भी पास में है सिर्फ उन, उनके पास ही बात करना है और विस्पर नहीं करना है। एक सी एक चीज़ समझ जाइए कि medical treatment is the best, मतलब वो सर्जरी अवॉइड करो ऐसा नहीं बता रहा हूँ। मेडिकल सर्जरी सर्जरी होता है, हम कुछ काट के हम निकाल रहे हैं, तो काट के निकालने के बाद आपको रिजल्ट जो है हंड्रेड परसेंट नहीं मिलेगा, थोड़ा तो फ़र्क होगा। तो जितना जल्दी आप ट्रीटमेंट लेंगे उतना जल्दी आपको अर्ली स्टेज में, मतलब उतना जल्दी आप नॉर्मल होने के चांस। तो सर्जरी सिर्फ last stage well organised vocal cord nodule with failure of speech therapy है तो ही, voice therapy है तो ही सर्जरी करेंगे। तो ऐसा vocal cord nodule manage किया जाता है। और बच्चों में vocal cord nodule है, vocal cord nodule बच्चों में आने के बाद अगर चो फेलियर है तो भी हम सर्जरी नहीं करेंगे, अवॉइड करेंगे मैक्सिमम। एडल्ट्स में ही होता है, जितना हो सकता है उतना मेडिकल ट्रीटमेंट बच्चों को मिलेगा। सर्जरी कंप्लीटली अवॉइड करने के लिए कोशिश करेंगे। एडल्ट्स में है, बड़े बुजुर्ग लोग में है, उनको मेडिकल ट्रीटमेंट और सर्जिकल ट्रीटमेंट दोनों ऑप्शन है। ऐसा vocal cord nodule manage किया जाता है। नमस्ते।